हेलो गाईज, वेलकम टू जावा डिटोल स्रीज, गाईज आज इस लेक्चर के इंसाइट हम जावा में एपस्टक क्लास और एपस्टक मेथड को एक प्रोग्राम बना कर समझने वाले हैं, तो प्लीज इस लेक्चर को आप लास ममेंट तक वोच करें, क्योंकि ये लेक्चर आप पर परसन निम से एक क्लास डिवाइन कर देता हूं, इस तरीके से, अब java का rule ये कहता है कि आप किसी normal class में किसी method को declare नहीं कर सकते हैं define तो कर सकते हो लेकिन declare नहीं कर सकते हैं लेकिन हम declare करना चाहते हैं तब क्या होगा मैं यहाँ पर show name की method बना रहा हूँ मैं इसे declare करना चाहता हूँ तब क्या होगा तो Java का Rule कहता है कि Normal Class में आप Normal Method को Declare नहीं कर सकते हैं तब क्या करें तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर आप Declare करना चाहते हैं तो आपको इस Class को Abstract बनाना पड़ेगा या फिर आपको Interface बनाना पड़ेगा तो अभी हम Abstract Class का Concept सिख रहे हैं तो मैं इस class को क्या बना रहा हूँ, abstract class बना रहा हूँ जैसे ही मैं इस class को abstract class बनाऊँगा तो फिर error थोड़ा change हो जाएगा वो यह कह रहा है कि आप declare तो कर सकते हो लेकिन आप normal method declare नहीं कर सकते abstract class के इसे आपको abstract method declare करना पड़ेगा तो आप इस show को abstract बना दे तो जब आप इस shownem की method के आगे abstract लिखते हैं तो यह show name का method abstract method हो गया, और इस class के आगे आपने abstract लिखा, तो यह class abstract class हो गया, तो definition किस तरीके से आप बना सकते हैं इसका, कि ac class जो abstract method को contain करती हैं, वो abstract class है और abstract method को थोड़ा सा और समझते, abstract method वो method होता है, जिसका body नहीं होता है, वो केवल declare होता है, यानि abstract method ऐसा method होता है जिसको आप abstract class के insight define नहीं कर सकते, तो फिर इसको define कहां किया जाएगा, तो इसको define करने के लिए आपको इस class पा child class बनाना पड़ेगा, आप child class में इसको define कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर मैं surname से एक another class बना देता हूँ, यहाँ पर आप किसी भी name से class बना सकते हैं, मैं जिस्ट आपको समझा रहा हूँ, तो मैंने surname से यहाँ पर एक child class बना दिया है, और मैं person को inherit करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर extends keyword यूज़ करूँगा, और मैंने यहाँ पर person को inherit कर दिया, तो देखे, search जो है वक normal class है, और यहाँ पर error शो हो रहा है, तो वो error यह क्या रहा है, कि जब किसी normal class में किसी abstract class को आप inherit करेंगे, तो उसके inside जितने भी abstract method declare होंगे, इसके अलावा और भी methods अगर declare हैं, और वो abstract हैं, तो उससब को आपको यहाँ define करना पड़ेगा, यह से, तो आप इसको यहाँ पर define कर सकते हैं, मैं यहाँ पर जो show name का method है, उसको यहाँ define कर देता हूँ, जैसे मैं यह से define करता हूँ, देखिए, अब error नहीं आ रहा है, अब हट गया है, और मैं यहाँ पर message print करवा देता हूँ, sir, देखिए, कोई भी message print करवा सकते हैं, और class का name भी आप कुछ भी रख सकते हैं, यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह है, कि क्या आपको abstract class समझ में आ रहा है या नहीं, या abstract method आपको समझ में आ रहा है या नहीं, मैं आपको abstract class और abstract method समझा रहा हूँ, और बहुत आसान भाशा में और आसान example के basis पर आपको समझा रहा हूँ, तो आप इसको ध्यान से समझें, बहुत आसान हैं, आप बिल्कुल समझ जाएंगे चलिए यहाँ पर आपने concept तो बना लिया लेकिन आप call कैसे करेंगे तो अगला रूल यह कहता है कि जो abstract class होता है उसका आप object नहीं बना सकते यानि कि इस class का आप initialize नहीं कर सकते तो क्या कर सकते हैं आप abstract class का cable reference बना सकते हैं तो मैं यहाँ पर जो person name का class है उसका reference बना देता हूँ reference तो बना ही सकता हूँ तो देखे मैंने यह reference बना दिया है अब इसमें अब इसके through मैं show को call कैसे करूँ बिना object के तो आप reference से call नहीं कर पाएंगे बिना object के कोई method call नहीं होता है और reference बनाने से Java में कोई object नहीं बनता object बनाने के लिए आपको new keyword का use करना पड़ता है तो फिर क्या करें तो आपने upcasting का concept पड़ा है अब casting का concept यह कहता है कि आप child class का object बना सकते हो और उस object को आप parent class के reference में रख सकते हो मेरा किस names हैøm arrival سब्सर में यहां पर सर्ड नेम की class का object बना देता हूँ और इसको मैं इस object में इस reference में पास कर देता हूँ जैसे ही object को इस reference में पास करूँगा तो अब इस person में object आ जाएगा यह내 कि person name की class को क्या मिल जाएगा object मिल जाएगा और अब इस reference से मैं call कर सकता हूँ उस class के methods को तो मैं यहाँ से show को call करता हूँ जैसे ही मैं show को call करता हूँ तो आपको overwriting का concept पता होगा कि compile time पर flow यहाँ जाता है लेकिन run time पर यह जो show है यह इसको overwrite कर देता है तो आपका output क्या मिलता है sir बना सकते हैं abstract method बना सकते हैं और उसको java में use कर सकते हैं abstract class को आप यहाँ better तरीके से समझ गये लेकिन abstract class के कुछ और rule भी है कि यह जो abstract class आपने बनाया है इस class के insight आप इसका constructor भी बना सकते है तो मैं यहाँ पर constructor बना के आपको बता देता हूँ मैं यह message प्रिंट करवा देता हूँ और message में मैंने person प्रिंट करवा दिया अब आप इसे build and run करें देखिए आपको output मिल चुका है person तो इसका सीधा मतलब यह कि आप after class का constructor बना सकते हैं एक और rule यह कहता है कि आप इस class के insight किसी normal method को define भी कर सकते हैं abstract method को तो आप यहाँ define नहीं कर रहे हैं बट normal method को define कर सकते हैं तो मैं other method बना देता हूँ मैं यहाँ पर print data name से एक method define कर देता हूँ और message print करवा देते हैं print data कोई भी message print करवा सकते हूँ मैं यहाँ पर print data message कर रहा हूँ और अब इस method को कैसे call करेंगे अलग से कुछ नहीं करना है इसी reference से आप call कर सकते हैं print data name की method को इस तरी कैसे अब इसे build and run करके check करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको person output मिला sir output मिला और साथे साथ print data भी मिला यहने की हुआ क्या कि जब आपने object बनाया तो constructor call हुआ तो person आपका output मिला फिर object बनाकर आपने show को call किया तो यहाँ पर जो overriding concept हो उसके विहाब पर sir print हुआ फिर इसके बाद आपने print data को call किया तो print data वाला method call हुआ तो आपका output मिला print data इस तरीके से तो dear friends इस lecture के insight मैंने आपको abstract class को with example with rules के साथ समझाने की कोशिश किया I hope कि आपको abstract class बहुत अच्छे से समझ में आया होगा फिर भी आपको abstract class के insight कोई doubt है तो description में whatsapp का link है वहाँ पर आप discuss कर सकते बिलकुल free of cost मिलते हैं नेक्स लेक्चेर में तब तक के लिए बाए बाए झाल झाल